हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 14.5 का क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं क्या है। By giving a counter example show that the following statements are not true. हमें क्या करना है, एक एग्जांपल लेके हमें बताना है कि ये जो दो स्टेटमेंट दे रखी है हमारी वो not true है, मतलब फॉल्स प्रूव करना है उनको। ऐसे एग्जाम्पल लेने हैं, बिल्कुल सिंपल है, अभी कर देते हैं, एग्जाम्पल की क्या जरूरत भी नहीं पड़ेगी, हम अभी बता देंगे। देखो फर्स्ट वाले पे चलते हैं, सॉल्यूशन देखते हैं इसका। कंडीशन क्या दे रखी है, स्टेटमेंट क्या दे रखी है, पहले वो लिखते हैं हम। पी स्टेटमेंट दे रखी है, if all the angles of triangle are equal, तो यही लिखना है हमें, if all the angles of triangle are equal. अब ट्रायंगल के बारे में बात कर रहे हैं ना, तो ट्रायंगल की सारी प्रॉपर्टी आपके माइंड के अंदर घूम जानी चाहिए अब तक, ठीक है। आगे क्या कहा है, then the triangle is an obtuse angle triangle. तो भाई क्यू स्टेटमेंट क्या दे दी उसने, then the triangle is obtuse angle, obtuse angle triangle, ये उसने बता रखा है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना एक चीज, यहां पे क्या कहा है, अगर सारे के सारे एंगल जो हैं ट्रायंगल के इक्वल हों तभी हमारी ट्रायंगल क्या है, ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है। क्या ऐसा हो सकता है? अपने माइंड में सोचो, वैसे जनरली नहीं हो सकता ना, क्योंकि ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है, ग्रेटर देन 90 डिग्री होता है, और ग्रेटर देन अगर 90 डिग्री एक एंगल है तो दूसरी कंडीशन क्या दे रखी है, सारे इक्वल एंगल लेने हैं हमें। मान लो हम 90 से ऊपर 91 लेते हैं एंगल, तो क्या तीनों एंगल हमारे ट्रायंगल के 91 हो सकते हैं? भाई नहीं हो सकते, क्योंकि सम ही टोटल 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, तो ये कंडीशन तो वैसे ही गलत दे रखी है। तो बस हमें क्या करना है, इसको दो तीन लाइनों में एक्सप्लेन करना है कि ये गलत है हमारी। यहां पे क्या लिखेंगे हम, sum of angles of triangle is 180 degree, यही होता है। If angles are equal, if angles of triangle are equal, then maximum possible condition क्या होगी हमारी, then angle जो होंगे वो कितने कितने डिग्री के होंगे बच्चों, 30 डिग्री के, क्योंकि ट्रायंगल के अंदर तीन एंगल होते हैं और इसको 3 से डिवाइड करेंगे इक्वल इक्वल, तो हमारा क्या हो जाएगा, 60 डिग्री के एंगल हमारे क्या होंगे, होने चाहिए। अब 60 डिग्री एंगल तो ऑब्ट्यूज नहीं है हमारा, तो यहां पे क्या लिख देंगे, 60 degree is not obtuse angle, so given statement is false.
बस ये आपको थोड़ा सा रीजन एक्सप्लेन करना है और अपनी स्टेटमेंट को फॉल्स लिख देना है। आया समझ में? आसान था ना? सेकंड पे चलते हैं। सेकंड पार्ट के अंदर क्या दे रखा है, the equation x square minus one equal to zero does not have equal roots lying between zero and two. क्या कहा है उसने कि एक equation x square minus one equal to zero quadratic equation है तो उसके दो रूट होंगे, और उसने क्या कहा है जो दो रूट है वो एक तो नॉट इक्वल दे रखे हैं और दूसरी कंडीशन क्या बता रखी है जीरो और टू के बीच में लाई करेंगे। इसको हमने रॉन्ग प्रूव करना है, तो कैसे करेंगे देखो। सबसे पहले देखो यहां पे क्यू स्टेटमेंट क्या दे रखी है, the equation x square minus one equal to zero, ये इक्वेशन दे रखी है। कोई आर स्टेटमेंट है हमारी, वो क्या दे रखी है, रूट्स जो हैं lying between zero and two, यहां पे लिख लेते हैं रूट्स नॉट इक्वल, उसने क्या कह रखा है does not have a root lying between zero and two, कि जो भी इसके रूट होंगे वो जीरो और टू के बीच में कोई भी रूट लाई नहीं करेगा। तो यहां पे क्या है, roots does not lie between zero and two. अभी चेक कर लेते हैं भाई लाई करता है या नहीं। हमें क्या करना पड़ेगा, x square minus one equal to zero के रूट निकालने हैं, निकालते हैं भाई। एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या आ गया वन, एक्स इक्वल टू क्या आ गया अंडर रूट वन, किसी का रूट निकाल लेंगे तो प्लस माइनस वन, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एक तो वन आ गई, एक एक्स की वैल्यू माइनस वन आ गई। अब यहां पे देखो x equal to minus one तो जीरो और टू के बीच में लाई नहीं कर रहा है, ठीक बात है भाई, उसने जो कंडीशन कही थी यहां पे सेटिस्फाई हो गई। But x equal to one जो है वो तो जीरो और टू के बीच में लाई कर रहा है, और उसने कहा था कि कोई भी रूट हमारा लाई नहीं करेगा जीरो और टू के बीच में, बट यहां पे तो लाई कर रहा है। तो यहां पे क्या लिखेंगे, x equal to one is in between zero and two, so given statement is false. बस यही तो प्रूव करनी थी, नॉट ट्रू। अब भाई नॉट ट्रू लिख लो, फॉल्स लिख लो, बात बराबर होती है। कहीं ये सोचो सर नॉट ट्रू प्रूव करनी थी, आपने तो फॉल्स लिख दी, आप गलत कर रहे हो, कमेंट करोगे, नहीं सर नहीं सर गलत है। भाई ऐसा नहीं है, समझ में आ गया होगा आपको, क्लियर है। कोई भी डाउट लगे तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मतलब कमेंट ऐसे कमेंट नहीं, व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट लेके अंडरलाइन करके भेज दो मुझे, मैं जल्दी जैसे ही टाइम मिलता है आपको रिप्लाई कर दूंगा। Thank you students for watching Nexa Classes.